मुख्यमंतरी पुसकर सिंग धामी का लंदन का प्रबास अब रंग ला रहा है Global Investor Summit के लिए लंदन में उनके विदेशी और दिविक घहरानों के साथ बैठकें आयुजित की गई और बताने कि ये सारी बैठकें अब सफल साबित हो रही है और दिविक जगत में उत्राखंड सुरक्षित निवेश की संभाबनाओं की रूप में उभर कर सामने आया है उत्राखंड में और दिविक निवेश के लिए मुख्यमंतरी ने रोड शो में हिस्सा लेते हुए लंदन के कई प्रमुख विजनेस हाउसेस के साथ में बैठकर की है इस दोरान मुख्यमंतरी पुषकर सिंग धामी की उपस्तिती में अलग-अलग कंपनियों के साथ में 4800 करोड रुपे के इंवेश्टमेंट MOU साइन किये गए है लंदन में उत्राखंड के मुख्यमंतरी पुषकर सिंग धामी ने और दोगिक समू कयान जैट के साथ दो अलग-अलग MOU में 3800 करोड और उशा ब्रेकों के साथ 1000 करोड रुपे के इंवेश्टमेंट के MOU साइन किये कयान जैट दोरा उत्राखंड में इसकींग रिसॉर्ट विक्सित करने के लिए 200 करोड इवं केबल कार प्रोजेक्ट के लिए 1700 करोड का इंवेश्टमेंट MOU साइन किया कयान जैट दोरा ओली, दयारा बुग्याल और मुनस्यारी में इसकींग रिसॉर्ट प्रोजेक्ट्स विक्सित करने को लेकर सहमती बनी इसके साथ ही रोपवे के शेत्र में अग्रणी उशा ब्रेको लिमिटेट के साथ हरीद्वार और अन्य जनपदों में रोपवे विक्सित करने पर सहमती बनी है लंदन में आयोजित मुखे कारिक्रम में शिक्षा परिटन, आईटी और स्वास्ट शेत्र से चुड़े विबिन अस्सी उद्योग घरानों ने हिस्सा लिया इस दोरान प्रतिनिधियों ने इंडिया हाउस और पालियमेंट हाउस का दोरा भी किया और बिटेन की संसत के सदस्यों से चर्चा की ब्रहमन के दोरान प्रदेश सरकार के डेलिगेशन ने लंदन में टूर एंड ट्रैवलिंग शेत्र से जुड़े प्रमुख कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ चर्चा की और राज्चे में बहतर परिवहन तकनीक पर विचार साजह किये मुख्य मंतरी पुषकर सिंग धामी ने सभी निवेशकों को आगामी डिसंबर महिने में आयोजित होने वाले ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए उत्राखंड आने के लिए आमंतरित किया सैयोग से आज बिश्व परिटन दिवस भी है मुख्य मंतरी पुषकर सिंग धामी ने कहा कि उत्राखंड को ग्लोबल टूरिज्म डेस्टिनेशन बनाने की दिशा में प्रदेश सरकाल लगता कारे कर रही है उत्राखंड में वेलनेस टूरिज्म और विलेज टूरिज्म जैसी अनेक संभाव नाए है उन्होंने कहा कि उत्राखंड में रिशिकेश योग और आध्यात्म की वैश्विक राजधानी के रूप में जाना जाता है यूरोप से लेकर अन्य देशों के पर्रिटक हर साल बड़ी तादात में योग आध्यात्म के लिए उत्राखंड का रूख करते हैं सीम धामी ने कहा कि प्रदेश सरकार रिशिकेश और अन्य इस्थानों पर विश्व इस्तरिये कन्वैशनर सेंटर की स्थापना के लिए निवेशकों से बात चीत कर रही है उत्राखंड से स्टेट हैट अवनी शेन की रिपोर्ट